ये रिसेशन मंदी होती है, लेकिन मैं बताना चाहता हूं कि ये बना है रिसीड से। ईशन जी, कोई भी वर्ड आपके सामने आए, कोई भी वर्ड आपके सामने आए ना, तो उसको तोड़ दो, स्प्लिट करो। देखो ऐसे, ये री प्रीफिक्स है और सीड क्या है, रूट वर्ड है। तोड़ते ही आपको अद्भुत चीज देखने को मिलेगी। री का मतलब मैं बता चुका हूं क्या होता है, बैक। बैक का मतलब वापस नीचे के सेंस में भी आता है। और ये सीड देखकर मुझे सीढ़ी याद आ रही है। क्या याद आ रही है? सीढ़ी, सीढ़ी, सीढ़ी। ये जो रूट वर्ड है, तुम्हें आश्चर्य होगा कि ये रूट वर्ड संस्कृत या फारसी इन्हीं से जुड़े हुए हैं। फारसी हमारे यहां पहले चलती थी, तो फारसी के ढेर सारे वर्ड्स हम यूज करते हैं। पर्सियन लैंग्वेज ईरान में पहले बोली जाती थी, तो इंडिया और यूरोप के बीच में ईरान से आते जाते थे। ईरान बहुत बड़ा कल्चरल सेंटर था। तो इसमें क्या हुआ कि इंडिया में आकर उन्होंने संस्कृत सीखा, ईरान से फारसी सीखा और फिर वहां उनकी भाषा में यूरोप में वो गई। तो ये यूरोपियन लैंग्वेज है, खासतौर से इंग्लिश है, वह लैटिन भाषा से बनी है जो कि रोमन एम्पायर में चलती थी, और जो ग्रीक लैंग्वेज जो कि यूनान में चलता था भाषा, वो सबसे पुरानी लैंग्वेज संस्कृत से या पर्शियन लैंग्वेज से इंस्पायर्ड थी। तो इंग्लिश के जो रूट में जाओगे ना, तो देखोगे कि वो संस्कृत या कुछ देसी चीज मिल जाएगा उसमें। सीढ़ी से चढ़ना ज्यादा मुश्किल है या फर्श पे चलना ज्यादा मुश्किल है? सीढ़ी पे चलना मुश्किल होता है और सीढ़ी से उतरना भी मुश्किल होता है फर्श पे चढ़ने के तुलना में। तो सीढ़ी का मतलब है मूव करना। कैसे मूव करना? अप या डाउन, और मुश्किल के साथ, क्योंकि अप डाउन मुश्किल से। तो जो रिसीड हुआ यानी धंधे इनकम में कमी आई, तो उसे हमें मुश्किल हुआ कि नहीं हुआ? बाढ़ का पानी ऊपर चढ़ गया, फिर धीरे धीरे पानी रिसीड किया, तो री माने बैक, सीढ़ी, यानी जैसे कोई सीढ़ी से उतरता है वैसे ही पानी धीरे धीरे नीचे आ रहा है। और मंदी में रिसीड होता है, रिसेशन, तो मंदी में सब कुछ धीरे धीरे चलने लगता है, मंद हो जाता है। तो रिसीड का मतलब है मूव बैक, और ये सीड का मतलब मूव है सीढ़ी, यानी किसी डिफिकल्ट सिचुएशन के कारण कोई चीज क्या आ रही है, नीचे आ रही है। यही रिसीड का नाउन क्या बना? रिसेशन, मंदी। अब उसी तरह स्टूडेंट जी, कंसीड, यहां स्प्लिट करिए इसको, तो कन का मतलब क्या है? पास, सात, और ये है सीडी, ये भी सीडी है। तो तुम समझो सरकार का रैंक हाई है या लो है? सरकार का रैंक क्या होता है? सरकार की रैंक स्तर क्या होती है? हाई, और आम जनता वर्कर्स लो। तो वर्कर्स ने डिमांड किया, छात्रों ने डिमांड किया और सरकार ने नहीं माना। लेकिन जब बहुत परेशान कर दिया तो फिर सरकार की हेकड़ी ढीली हुई और फिर वो झुकी। तो झुकने का मतलब सीढ़ी, सीढ़ी का मतलब झुकने का मतलब नीचे आना। तो नीचे कैसे आएंगे? सीढ़ी से। और बहुत मुश्किल से नीचे आई सरकार, झुकी या आराम से झुक गई? मुश्किल से झुकी, सीड। और कन का मतलब पास, यानी सरकार झुकी तो फिर वो जनता के पास आकर उनसे बातचीत की और उनकी डिमांड को मान लिया। तो अपने रुख से पीछे हटते हुए स्वीकार कर लिया जनता की बात को। तो कंसीड, कंसीड का मतलब सरकार, कर्मचारियों की या जनता की बात को बहुत मुश्किल के बाद सरकार ने मान लिया, तो क्या हो गया? कंसीड। अब यह एक्सीड, देखो इसको तोड़ो, ये जो एसी होता है रोज रोज बताता हूं, ये क्या है? एडी है। एसी क्या है? एडी है। और एडी का मतलब देखो, एक बताया है एबी, एबी प्रीफिक्स का मतलब क्या होता है? दूर, अवे। और एडी का मतलब पास, और ये है फिर सीडी, ये क्या है? सी। तो अक्सीड में भी वही होता है, लेकिन बस ईश्वर जी आप ये याद रखना प्लीज, अक्सीड क्या लेता है? टू लेता है, इंट्रांजिटिव वर्ब है। तो अक्सीड में भी वही है कि पहले नहीं मान रही थी, दबाव बनाने के बाद झुकी और पास में आई जनता के। इस लड़के को बता रहा हूं कि अक्सीड टू द थ्रोन, अरे सिंहासन होता है ना, तो द, द प्रिंस, प्रिंस जानते हो, राजकुमार। तो राजकुमार अक्सीड टू द थ्रोन, यानी कि सिंहासन पे जाना मुश्किल काम है या आसान काम है? अरे किसी का राजा बनना आसान है या मुश्किल है? मुश्किल है। और एडी का मतलब पास, तो अक्सीडेड टू द थ्रोन का मतलब है कि वह सिंहासन पर बैठा, सिंहासन पर बैठने का मतलब वो राजा बना। तो अक्सीड टू द थ्रोन एक कॉम्बिनेशन है, इसका मतलब है कोई राजकुमार का राजा बनना, यानी सिंहासन पर जाकर के बैठना, अक्सीड टू। और अक्सीड टू द डिमांड का मतलब जैसा अभी बताया कि वर्कर्स और स्टूडेंट्स और किसानों की मांग को नहीं मान रही थी सरकार, लेकिन दबाव बनाने के बाद फिर वो झुकी और झुक करके उनके पास, एडी का मतलब क्या है, पास, पास आकर उनकी डिमांड को मान लिया। और यहां कन का मतलब भी क्या है, पास, और सीट का मतलब क्या है, झुकना, जैसे सीढ़ी से नीचे आते हैं ना वैसे। लेकिन मुश्किल के बाद वो झुकते हैं तब होता है कंसीड और अक्सीड टू। तो इसमें जी ये रिसीड वर्ड है नीचे आना, कंसीड है किसी की मांग को मानना, लेकिन कैसे मानना, काफी काफी दबाव के बाद। और अक्सीड टू का मतलब भी किसी की मांग को मान लेना काफी दबाव के बाद। अब देखिए।